हेलो स्टूडेंट्स, मैं हूं Hemant kesharwani और आज मैं आप लोगों को विलयन चैप्टर का अगला भाग पढ़ाना स्टार्ट कर रहा हूं। अगर आप लोगों ने विलयन चैप्टर के पिछले भाग के वीडियो को नहीं देखा है तो उसका लिंक मैंने आई बटन और डिस्क्रिप्शन में दिया है, आप लोग वहां से देख सकते हैं। तो चलिए आज के इस वीडियो को बिना देर किए शुरू करते हैं। आज का टॉपिक है विलयनों की सांद्रता व्यक्त करने की विधियां और आज का ये टॉपिक एग्जाम के पॉइंट ऑफ व्यू से बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट है, क्योंकि इस टॉपिक से हमेशा एग्जाम में कुछ न कुछ आंकिक प्रश्न जरूर पूछे जाते हैं। तो इसलिए आज के इस वीडियो को आप लोग बहुत ध्यानपूर्वक देखिएगा। तो सबसे पहले सांद्रता क्या होता है हम लोग ये जान लेते हैं। तो सांद्रता की परिभाषा ये कहती है कि किसी विलयन के एकांक आयतन में उपस्थित विलेय पदार्थ की मात्रा उस विलयन की सांद्रता कहलाती है। और हम लोग सांद्रता के बारे में पिछले वीडियो में डीपली पढ़ चुके हैं, इसलिए हम लोग सिर्फ परिभाषा से यहां पर काम चलाएंगे। अब सांद्रता को व्यक्त करने के लिए कई सारी विधियां हैं, जिनमें से पहली विधि है Dravyaman pratisatata, जिसे डब्ल्यू बाई डब्ल्यू से निरूपित करते हैं। तो Dravyaman pratisatata की परिभाषा यह कहती है कि 100 ग्राम विलयन में उपस्थित विलेय के ग्रामों की संख्या विलयन की Dravyaman pratisatata अथवा भार प्रतिशतता कहलाती है। इसका कहने का अर्थ यह है कि अगर किसी विलयन के 100 ग्राम में जितने ग्राम विलेय पदार्थ उपस्थित होगा वो उस विलयन की Dravyaman pratisatata कहलाएगी। इसको हम गणितीय रूप में कुछ इस प्रकार से समझ सकते हैं कि हम मान लेते हैं कि x ग्राम, x ग्राम विलयन में, विलयन में यहां पर आप लिख लीजिए कि x ग्राम विलयन में आपका y ग्राम विलेय उपस्थित है। कितना है? Y ग्राम विलेय उपस्थित है, इतना आप लिख लीजिए यहां पर इस प्रकार से। तो एक ग्राम, एक ग्राम विलयन में कितना होगा आपका विलेय, ये भी लिख लीजिए यहां पर एक एक नियम से। तो यहां पर एक ग्राम विलयन में आपका y बटे x ग्राम विलेय उपस्थित होगा इस प्रकार से, ठीक है। अब अगर हम बात करें 100 ग्राम विलयन में, तो 100 ग्राम विलयन में कितना उपस्थित होगा आपका विलेय पदार्थ, तो यहां पर कितना हो जाएगा y बटे x गुणे 100 ग्राम, ठीक है। और जो Dravyaman pratisatata की परिभाषा है वो क्या बोला है, वो ये बोल रहा है कि 100 ग्राम विलयन में जितने ग्राम विलेय उपस्थित होता है वही क्या कहलाता है, उस विलयन की Dravyaman pratisatata कहलाती है। तो इस प्रकार से Dravyaman pratisatata का जो सूत्र आ जाएगा वो क्या हो जाएगा, यहां पर देखिए आप, Dravyaman pratisatata बराबर Y बटे X गुणे 100, ये परसेंटेज में आएगा। अब Y क्या है, यहां पर Y जो है विलेय के ग्रामों की संख्या है और X क्या है, ये विलयन का भार है, विलयन का द्रव्यमान है, किसमें, ग्राम में। तो इस प्रकार से हमारा यहां पर विलेय का जो Dravyaman pratisatata W by W होगा वो कितना हो जाएगा, विलेय का द्रव्यमान बटे विलयन का द्रव्यमान गुणे 100। और अगर हम विलायक की Dravyaman pratisatata की बात करेंगे तो कितना होगा आपका, यहां पर अब ऊपर हम क्या लिखेंगे, विलायक का द्रव्यमान बटे विलयन का द्रव्यमान गुणे 100, इस प्रकार से। तो इस प्रकार से हम किसी भी विलयन की सांद्रता को Dravyaman pratisatata में ऐसे व्यक्त कर सकते हैं। अब जैसे उदाहरण यहां पर एक दिया हुआ है कि NaCl यानी सोडियम क्लोराइड का 10% जलीय विलयन का अर्थ है कि 100 ग्राम NaCl के जलीय विलयन में 10 ग्राम NaCl व 90 ग्राम जल उपस्थित है। इसको हम इस प्रकार समझ सकते हैं, मान लेते हैं कि कोई सोडियम क्लोराइड का जलीय विलयन हमारे पास है और उस सोडियम क्लोराइड के जलीय विलयन का जो Dravyaman pratisatata है वो 10% दिया है। तो इसका अर्थ ये हुआ कि सोडियम क्लोराइड के जलीय विलयन के 100 ग्राम में, मतलब कि उस विलयन के 100 ग्राम में, यहां पर लिख लीजिए आप 100 ग्राम विलयन, ठीक, उस विलयन के 100 ग्राम में आपका सोडियम क्लोराइड कितना होगा, 10 ग्राम होगा। ठीक है, सोडियम क्लोराइड कितना होगा उस विलयन के 100 ग्राम में, 10 ग्राम होगा। और अब देखिए विलयन का कुल द्रव्यमान तो कितना है, वो 100 है, और जो विलेय है यानी सोडियम क्लोराइड वो कितना है, 10 ग्राम। तो विलायक कितना होगा, 100 माइनस 10 बराबर 90 ग्राम। ठीक है, तो चूंकि सोडियम क्लोराइड का जलीय विलयन है तो सोडियम क्लोराइड किसमें घोला गया है, जल में घोला गया है, इसलिए 90 ग्राम क्या होगा आपका, जल होगा। तो यही चीज वहां पर बताया गया है कि 100 ग्राम विलयन में आपका क्या होगा, 100 ग्राम विलयन में आपका 10 ग्राम होगा NaCl और आपका 90 ग्राम होगा जल। बात क्लियर हो रहा है कि नहीं, कि अगर सोडियम क्लोराइड का 10% W by W Dravyaman pratisatata दिया हुआ है जलीय विलयन का, तो उस विलयन के 100 ग्राम में 10 ग्राम आपका सोडियम क्लोराइड होगा और 90 ग्राम आपका जल होगा। तो इसको हम इस प्रकार से एकदम समझ जाते हैं। अब हम लोग इस पर आधारित एक आंकिक प्रश्न करते हैं। तो एक आंकिक प्रश्न ये है कि यदि 22 ग्राम बेंजीन, फार्मूला क्या है इसका, अणुसूत्र C six H six, 122 ग्राम कार्बन टेट्राक्लोराइड, और इसका फार्मूला क्या है, CCl4 में घुली हो तो C6H6 यानी बेंजीन एवं कार्बन टेट्राक्लोराइड के Dravyaman pratisatata की गणना कीजिए। तो यहां पर जो C6H6 का जो द्रव्यमान दिया है वो पहले लिख लीजिए। C6H6 का द्रव्यमान वो कितना दिया है, यहां पर देखिए वो दिया है 22 ग्राम। तो यहां पर आप लिख लीजिए कितना है, 22 ग्राम है। ठीक है, यहां पर देखिए 22 ग्राम बेंजीन है। अब उसके बाद CCl4 का द्रव्यमान कितना दिया हुआ है उसको भी लिख लीजिए यहां पे। CCl4 का जो द्रव्यमान है वो कितना है, 122 ग्राम है, तो यहां पर उसको लिख लीजिए। ठीक, अब यहां पर जब आपको निकालना होगा C6H6 की Dravyaman pratisatata, ठीक है, तो क्या लिखेंगे आप, Dravyaman pratisatata. ठीक है, तो यहां पर आप लिखोगे C6H6 का द्रव्यमान, ठीक, बटे विलयन का कुल द्रव्यमान, तो यहां पर सिर्फ हम कुल द्रव्यमान लिख ले रहे हैं, ठीक है, और गुणे 100, ये आपका क्या आएगा, Dravyaman pratisatata किसकी, C6H6 यानी बेंजीन का। तो यहां पर आप देखिए C6H6 का द्रव्यमान कितना है, 22 ग्राम है, तो यहां पर लिखिए आप C6H6 का द्रव्यमान जो कि 22 ग्राम है और कुल द्रव्यमान कितना है, 22 प्लस 122, तो यहां पर आपका कितना हो जाएगा, 22 प्लस 122 और गुणे 100। बात क्लियर हो रहा है। अब क्या करना है कि इसको हल करना है, तो 22 बटे कितना हो जाएगा, दोनों को जोड़ोगे 144 गुणे 100। जब आप इसको हल करेंगे तो ये आपका आएगा 15.27% आ जाएगा। इसको आप हल करेंगे तो कितना आएगा, इस पूरे को आप जब हल करते हैं तो 15.27% आएगा। हल करके आप देख लीजिएगा। अब हमें क्या निकालना है, कार्बन टेट्राक्लोराइड का Dravyaman pratisatata निकालना है। तो यहां लिखिए CCl4 की Dravyaman pratisatata, ठीक, द्रव्यमान pratisatata, तो यहां पर यह क्या हो जाएगा, CCl4 का द्रव्यमान बटे विलयन का कुल द्रव्यमान, ठीक है, गुणे 100, ये इस प्रकार से हो जाएगा। तो CCl4 का कुल द्रव्यमान कितना है, आप देखिए CCl4 का द्रव्यमान आपका 122 ग्राम है, तो यहां पर हम लिखते हैं 122, ठीक, और बटे विलयन का कुल द्रव्यमान, तो इन दोनों को जोड़ना पड़ेगा, तो 22 प्लस 122 फिर गुणे 100, ठीक, तो यहां पर कितना आएगा, 122 बटे 144, गुणे सौ। अब जब आप इसको हल करते हो तो आपका आता है चौरासी दशमलव सात दो प्रतिशत। ठीक, कितना जाता है? चौरासी दशमलव सात दो प्रतिशत। तो इस प्रकार से हम लोग Dravyaman pratisatata पर आधारित आंकिक प्रश्न आसानी से कर लेते हैं। अब हम लोग सांद्रता व्यक्त करने की अगली विधि की ओर चलते हैं। तो सांद्रता व्यक्त करने की अगली विधि Aayatan pratisatata है, इसे capital V by capital V से निरूपित करते हैं। अब Aayatan pratisatata की परिभाषा क्या होती है, सबसे पहले हम ये जान लेते हैं। तो परिभाषा ये कहती है कि 100 मिलीलीटर विलयन में उपस्थित विलेय पदार्थ के मिलीलीटरों की संख्या विलयन की Aayatan pratisatata capital V by capital V कहलाती है। इसे कैसे समझा जा सकता है, उसको समझने के लिए मान लीजिए कि x, x millilitre विलयन में आपका y millilitre क्या मौजूद है, विलेय मौजूद है। ठीक है, आप मान लीजिए कि x millilitre विलयन में आपका y millilitre क्या है, विलेय है। ठीक, तो एक मिलीलीटर विलयन में, ठीक है, यहां पर एक मिलीलीटर विलयन में कितने मिलीलीटर आपका विलेय होगा, तो यहां पर लिखोगे y by x millilitre विलेय होगा। बात क्लियर हो रहा है। अब अगर हम 100 मिलीलीटर विलयन की बात करें तो 100 मिलीलीटर विलयन में आपका कितने मिलीलीटर विलयन, विलेय होगा, तो y by x गुणे 100 मिलीलीटर विलेय होगा। ठीक है, अब Aayatan pratisatata की परिभाषा जो कहती है कि 100 मिलीलीटर विलयन में जितने मिलीलीटर विलेय होगा वही क्या कहलाएगा, आपका Aayatan pratisatata कहलाएगा। तो इस प्रकार से Aayatan pratisatata का सूत्र हो जाएगा Aayatan pratisatata बराबर आपका y, y क्या है आपका विलेय के मिलीलीटरों की संख्या है, और x क्या है आपका विलयन के मिलीलीटरों की संख्या है गुणे 100। तो यहां पर आप देखिए सूत्र कि विलेय की Aayatan pratisatata जिसे capital V by capital V से निरूपित कर रहे हैं वो क्या हो जाएगा, विलेय का आयतन मिलीलीटर में बटे विलयन का आयतन मिलीलीटर में गुणे 100। इस प्रकार से यह आपका Aayatan pratisatata हो जाएगा। अगर हम विलायक की Aayatan pratisatata की बात करें तो यहां पर, यहां पर ऊपर में आपका जो विलेय का आयतन था इसके स्थान पर क्या हो जाएगा, विलायक का आयतन होगा, बाकी सब सूत्र में वही रहेगा। तो यहां पर देखिए विलायक की Aayatan pratisatata capital V by capital V बराबर विलायक का आयतन बटे विलयन का आयतन गुणे 100। तो इस प्रकार से Aayatan pratisatata को हम समझ सकते हैं। इसका एक उदाहरण हम लोग देख लेते हैं कि उदाहरण कह रहा है अल्कोहल का 25% जलीय विलयन का अर्थ है कि 100 ml अल्कोहल के जलीय विलयन में 25 ml अल्कोहल व 75 ml जल है। तो इसको हम कैसे समझेंगे कि हम मान लेते हैं कि अल्कोहल का जलीय विलयन है। क्या मान लेते हैं कि एक अल्कोहल का जलीय विलयन है जिसका Aayatan pratisatata दिया हुआ है कितना, 25%। तो जो जलीय विलयन है उसके 100 ml, 100 ml विलयन में आपका जो 25 ml क्या होगा, अल्कोहल होगा, क्योंकि अल्कोहल का जलीय विलयन है। हाँ, तो यहां पर अल्कोहल का कितना होगा ml, 25 ml होगा। ठीक, अब देखिए कुल विलयन का आयतन कितना था, 100 ml। अब इसमें से अगर हम 25 ml को घटा दें तो कितना बचेगा यहां पर, 75 ml। तो चूंकि जलीय विलयन है इसलिए आपका विलेय क्या है वहां पर, अल्कोहल है, और विलायक क्या है आपका, जल है। तो आपका 75 ml क्या होगा, जल होगा। तो इस प्रकार से 100 ml विलयन में अल्कोहल के 25% डब्ल्यू बाई डब्ल्यू Aayatan pratisatata वाले विलयन में 25 ml अल्कोहल होगा, ठीक, और 75 ml आपका क्या होगा, जल होगा। बात क्लियर हो गया, ठीक। अब सांद्रता व्यक्त करने की अगली विधि द्रव्यमान Aayatan pratisatata है। इसे W बाई कैपिटल वी से निरूपित करते हैं। तो सबसे पहले हम लोग द्रव्यमान Aayatan pratisatata की परिभाषा जान लेते हैं। परिभाषा यह कहती है कि 100 ml विलयन में उपस्थित विलेय पदार्थ के ग्रामों की संख्या विलयन की द्रव्यमान Aayatan pratisatata कहलाती है। इसका अर्थ यह हुआ कि अगर हमारे पास कोई विलयन है जिसका 100 ml मौजूद है हमारे पास, तो उस विलयन में उपस्थित विलेय पदार्थ के ग्रामों की संख्या उस विलयन का द्रव्यमान Aayatan pratisatata कहलाएगा। इसको हम एक उदाहरण से समझ सकते हैं। मान लेते हैं कि हमारे पास कोई विलयन है जिसका एक्स एम एल मौजूद है हमारे पास, तो यहां लिखिए एक्स एम एल विलयन है, ठीक। यहां पर मैंने क्या लिख लिया, एक्स एम एल विलयन, और इस एक्स एम एल विलयन में मैंने मान लिया कि वाई ग्राम आपका विलेय मौजूद है, ठीक। तो क्या माना गया है कि एक्स एम एल विलयन आपके पास है और उस एक्स एम एल विलयन में वाई ग्राम विलेय है, तो एक एम एल विलयन में कितना होगा, एक एम एल विलयन में कितना विलेय होगा, तो वाई बटे एक्स ग्राम आपका विलेय होगा। बात क्लियर है। अब क्या है कि अगर हम 100 एम एल की बात करें, 100 एम एल विलयन में, तो 100 एम एल विलयन में वाई बटे एक्स गुणे 100 ग्राम आपका क्या होगा, विलेय होगा। बात क्लियर है। तो द्रव्यमान Aayatan pratisatata की परिभाषा क्या कहती है कि 100 एम एल विलयन में जितने ग्राम आपका विलेय उपस्थित होता है वही क्या कहलाता है, द्रव्यमान Aayatan pratisatata कहलाता है। तो इस प्रकार आपका द्रव्यमान आयतन प्रतिशतता का जो फार्मूला हो जाएगा वो क्या होगा आपका, y बटे x गुणे सौ, यही क्या आएगा, परसेंटेज में आएगा। Y क्या है, ये ये आपका है विलेय के ग्रामों की संख्या। X क्या है आपका, ये आपका है विलयन का जो आयतन है मिलीलीटर में, ठीक इस प्रकार से। तो देखिए यहां पर जो फार्मूला हो जाता है द्रव्यमान आयतन प्रतिशतता विलेय के लिए, तो क्या होगा, विलेय का द्रव्यमान किसमें, ग्राम में, बटे विलयन का आयतन किसमें, मिलीलीटर में, गुणे सौ। और अगर आपको द्रव्यमान आयतन प्रतिशतता निकालना हो विलायक का, तो इसके स्थान पर क्या हो जाएगा, विलेय के स्थान पे विलायक हो जाएगा। तो लिखेंगे विलायक का द्रव्यमान ग्राम में बटे विलयन का आयतन मिलीलीटर में गुणे सौ। इस प्रकार से आपका द्रव्यमान आयतन प्रतिशतता भी हो जाएगा। अब हम लोग सांद्रता व्यक्त करने की अगली विधि की ओर बढ़ते हैं और अगली विधि है पार्ट्स पर मिलियन में सांद्रता, जिसे पीपीएम से प्रदर्शित करते हैं। तो सबसे पहले हम लोग पार्ट्स पर मिलियन में सांद्रता की परिभाषा क्या होगी, आइए इसे जान लेते हैं। तो परिभाषा के अनुसार विलयन के एक मिलियन, एक मिलियन का मतलब क्या होता है, दस लाख। तो विलयन के एक मिलियन ग्रामों में उपस्थित विलेय के ग्रामों की संख्या विलयन की पार्ट्स पर मिलियन पीपीएम में सांद्रता कहलाती है। इसे हम किस प्रकार से समझ सकते हैं, आइए इसे देख लेते हैं। हम मान लेते हैं कि कोई विलयन है और उस विलयन के एक्स ग्राम में हमने क्या मान लिया कि विलयन का एक्स ग्राम लिया, ठीक है। अब इस विलयन के एक्स ग्राम में आपका वाई ग्राम क्या है, विलेय मौजूद है, ठीक। हमने क्या मान लिया, मान लिया कि आपका एक्स ग्राम विलयन में वाई ग्राम विलेय है। तो एक ग्राम विलयन में कितना होगा, एक ग्राम विलयन में आपका y बटे एक्स ग्राम विलेय मौजूद होगा। बात क्लियर है। अब अगर हम मान लें कि एक मिलियन में एक मिलियन ग्राम या एक मिलियन को ही क्या बोलते हैं, दस लाख, तो यहां लिख लेंगे दस लाख ग्राम। किसका लेना है, विलयन का, ठीक है, किसका लेना है, विलयन का। तो उसमें कितने ग्राम आपका विलेय होगा, तो यहां लिखेंगे y बटे x गुणे दस पर घाते छह, क्योंकि आपको पता है कि एक मिलियन या फिर दस लाख जो होता है वो कितने के बराबर होता है, दस पर घाते छह, एक लिखकर छह जीरो के बराबर। तो इसीलिए एक मिलियन ग्राम या फिर कह लीजिए दस लाख ग्राम विलयन में आपका जो विलेय के ग्रामों की संख्या होगी y बटे x गुणे दस पर घाते छह ग्राम विलेय होगा।
बात क्लियर है? हाँ, तो पार्ट्स पर मिलियन में सांद्रता की परिभाषा क्या कहती है कि एक मिलियन ग्राम विलयन में या फिर 10 लाख ग्राम विलयन में जितने ग्राम विलेय होगा वही क्या कहलाएगा, पार्ट्स पर मिलियन में सांद्रता कहलाएगी। तो इस प्रकार से पीपीएम जो होगा वो हो जाएगा Y, यानी Y क्या है, ये विलेय के ग्रामों की संख्या है, यक्स क्या है, विलयन का द्रव्यमान है, ठीक, और गुणे दस पर घाते छह। तो सूत्र आपका देखिए यहां पर क्या हो गया, पीपीएम में सांद्रता बराबर विलेय का द्रव्यमान ग्राम में बटे विलयन का द्रव्यमान ग्राम में गुणे दस पर घाते छह। तो इस प्रकार से पार्ट्स पर मिलियन में सांद्रता का सूत्र हो जाएगा। अब इस पर एक उदाहरण देख लेते हैं हम लोग। वायु के किसी नमूने में SO2 की सांद्रता 8 ppm है, तो इसका अर्थ है कि दस पर घाते छह अणु वायु में आठ अणु SO2 के होंगे। तो इसको समझने के लिए हम क्या ले लेते हैं कि एक सैंपल है, एक नमूना है वायु का, और उस वायु के नमूने में जो सल्फर डाइऑक्साइड है, SO2 है, उसकी जो सांद्रता है 8 ppm है। तो इसका मतलब ये हुआ कि उस सैंपल में दस पर घाते छह अणु अगर वायु के हैं तो उसमें आठ अणु किसके होंगे, सल्फर डाइऑक्साइड के होंगे। तो इस प्रकार से हम लोग पार्ट पर मिलियन में सांद्रता को भी समझ सकते हैं। अब हम लोग अगली विधि की ओर बढ़ते हैं। सांद्रता व्यक्त करने की अगली विधि ग्राम प्रति लीटर में सांद्रता है। अब ग्राम प्रति लीटर की सांद्रता की परिभाषा क्या होती है, आइए इसे जान लेते हैं। तो परिभाषा यह कहती है कि विलयन के एक लीटर आयतन में उपस्थित विलेय के ग्रामों की संख्या विलयन की ग्राम प्रति लीटर में सांद्रता कहलाती है। इसका कहने का अर्थ यह है कि अगर हम किसी विलयन का एक लीटर आयतन लें और उस एक लीटर आयतन में विलेय के ग्रामों की संख्या जितनी होगी वही उस विलयन की ग्राम प्रति लीटर में सांद्रता कहलाएगी। अब इसको हम गणितीय रूप में कैसे निरूपित करेंगे, तो देखिए आपका ग्राम प्रति लीटर में सांद्रता जो होगी वो बराबर होगी विलेय का द्रव्यमान किसमें होना चाहिए, ग्राम में, और विलयन का आयतन किसमें होना चाहिए, लीटर में। तो इस प्रकार से ये आपका क्या हो जाता है, ग्राम प्रति लीटर में सांद्रता का सूत्र हो जाता है। अब अगर मान लीजिए कि विलेय का द्रव्यमान ग्राम में न देकर के किलोग्राम में दिया हुआ है, तब क्या करेंगे, तब आपका विलेय का द्रव्यमान किलोग्राम में यहां लिखेंगे और विलयन का आयतन लीटर में लिखेंगे और नीचे एक हजार का गुणा कर देंगे। तो इस प्रकार से आप ग्राम प्रति लीटर में सांद्रता ज्ञात करने के लिए चाहे इस सूत्र का और चाहे इस सूत्र का, दोनों में से किसी एक सूत्र का आप उपयोग कर सकते हैं। तो इस प्रकार से हम लोग क्या कर सकते हैं कि सांद्रता को भिन्न भिन्न प्रकार से व्यक्त कर सकते हैं। अभी सांद्रता को व्यक्त करने की और भी कई विधियां हैं, जैसे नॉर्मलता है, Molarta है, Molalta है और Mol prabhaj है। लेकिन इन सब के बारे में और इनसे संबंधित आंकिक प्रश्नों के बारे में हम लोग अगली वीडियो में बात करेंगे। आज के लिए बस इतना ही। और जाते जाते मैं आप लोगों से कहना चाहता हूं कि अगर आप लोगों को वीडियो पसंद आई हो तो लाइक करें और अपने दोस्तों के साथ शेयर करना बिल्कुल ना भूलें। अगर चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब करके बेल आइकन को ऑल पर सेलेक्ट कर लें। अब मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए धन्यवाद, नमस्कार।